नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी को बीसीएन के खास कार्यक्रम भविष्य दर्पण में स्वागत है। आज हम होलिका दहन व होली त्योहार को मनाने का जो अपना शुभ पर्व है उसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले अपना होलिका दहन जो है अपना 24 तारीख रविवार को है। आ, इसमें कैसा, पहले जैसे हम होलिका दहन सात बजे या आठ बजे मनाते थे शाम को, वो नहीं करते हुए हम इसको होलिका दहन को थोड़ा देर रात से करना पड़ेगा, क्योंकि भद्रा काल होने की वजह से भद्रा काल के अंतर्गत हम होलिका दहन का कार्यक्रम नहीं कर सकते, क्योंकि भद्रा काल में होलिका दहन करना अच्छा नहीं माना जाता। जो होलिका दहन हमारे कष्टों को लेके जाता है, भद्रा काल में अगर होलिका दहन होता है तो कष्ट नहीं जाते, उल्टे हमको कष्ट मिलते हैं। तो प्रिय दर्शकों, हमने क्या करना चाहिए, होलिका दहन जो अपना 24 मार्च को रविवार को जो होलिका दहन हो रहा है, आ, इसके चलते अपने को आ, रात के देर रात के ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेके बारह बजकर बीस मिनट तक का होलिका दहन का शास्त्रोक्त मुहूर्त दिया गया है, जिसके अंदर अपने को होली होलिका दहन का कार्यक्रम करना है। और अपने जो भी आपका रीति पद्धति है उसके अनुसार आप होलिका दहन कर सकते हैं। खास करके ये टाइमिंग का अपने को ध्यान देना है, ये भद्रा काल का अपने को विशेष करके ध्यान देना है। भद्रा काल जाने के बाद अगर हम होलिका दहन करते हैं, इसमें अपने को यथेच्छ मात्र से भगवान शंकर का, माता पार्वती का, भगवान नरसिंह का, भगवान नारायण का आशीर्वाद मिलता है होलिका दहन पे। देखिए, सबसे पहले संक्षिप्त में जान लेते हैं होलिका दहन हुआ क्यों, क्यों ये पर्व का हम मनाते हैं। होलिका दहन मनाने के पीछे अपना पौराणिक कथा ऐसा है कि जैसा आपको मालूम है, हिरण्य हिरण्यकश्यप नाम का एक राक्षस रहता था, उसको एक बेटा जन्मा प्रहलाद नाम का। वो प्रहलाद नाम का बेटा जो था, हिरण्यकश्यप को मन, वो हिरण्यकश्यप के मना करने के बावजूद भी भगवान नारायण की भक्ति करता था। जैसे आपको मालूम है कि जो राक्षस होते हैं वो तमोगुणी होते हैं, भगवान नारायण सत्वगुणी है, भगवान नारायण के विरोधी रहते राक्षस। तो प्रहलाद उनके बेटा बन के जन्म होने के बाद भी वो भगवान नारायण का भक्ति नहीं छोड़ा, भगवान नारायण का भक्ति करता था। तो हिरण्य हिरण्यकश्यप को ऐसा लगा कि जो मेरा अपना सग्गा बेटा मेरे शत्रु यानी भगवान नारायण का स्तुति करता है, गुणगान करता है, तो इसका अंत कर देना चाहिए करके बहुत सारे उसने प्रयत्न यत्न प्रयत्न किए भगवान नारायण के भक्त प्रहलाद को मारने का। तो हालांकि भक्त प्रहलाद उनके बेटे ही थे, लेकिन उसको लगा कि बेटा जो मेरा शत्रु का गुणगान कर उसको मारना है करके सांप के सांप से कटवाया, सांप ने नहीं काटा, पर्वत से नीचे फेंका पर बच गया, भगवान नारायण ने बचा लिया। हाथ के प, प, हाथी के पांव से उसको दबाया तो हाथी ने दबाया नहीं, उसको बच गया। तो हताश होके जो भगवान नारायण के भक्त, अप्रतिम भक्त है जो प्रहलाद, उनको मारने के लिए हिरण्यकश्यप की बहन रहती है, होलिका नाम की बहन रहती है, वो बोलती है भैया आप मुझे दे देना, प्रहलाद को मैं लेके गोद में बैठ जाऊंगी, आप आग जला देना चारों ओर, मैं उस आग में बैठ जाऊंगी, क्योंकि ब्रह्मा जी का वरदान है कि मुझे आग कुछ नहीं कर पाएगा। तो हिरण्यकश्यप की जो बहन है होलिका, वो क्या करती है, प्रहलाद अपने भांजे को अपने गोद में लेके बैठ जाती है। उसको लगता है कि प्रहलाद को गोद में लेके बैठने से वो बच जाएगी, प्रहलाद जल जाएगा ब्रह्मदेव के वरदान के चलते, लेकिन उल्टा हो जाता है, प्रहलाद बच जाते हैं और होलिका जल जाती है उसमें। तो फिर होलिका जो जलती है उस दिन, उसी दिन को हम एक प्रारूप मानते हैं कि होलिका दहन करने का कार्यक्रम है। हर साल हम होलिका दहन में अपने नेगेटिव एनर्जी को होलिका में डालते हैं और होलिका दहन जो हर चौराहे पे, हर गली में होता है, उस एरिया का, उस चौराहे का नेगेटिव एनर्जी समाप्त होता है साल को एक साल के लिए। और ये होलिका दहन जो रहता है अपना ग्यारह बजकर तेरह मिनट से रात के बारह बजकर बीस मिनट तक का जो मनाया जाता है, इसके अंदर आपने होलिका दहन के अंदर आप एक देखो, जो लोग बीमार रहते हैं वो लोग क्या कर सकते हैं, एक सूखा नारियल ले ले या थोड़ा कम पानी वाला नारियल ले ले, सूखा नारियल रहा तो बेहतर है, सूखा नारियल ले ले। जो व्यक्ति बीमार रहता है उसके सर से उसके माता ने या उससे जो बड़े हैं वो लोग क्या करना है, उस, उस वो बीमार व्यक्ति के ऊपर से सात, सर के ऊपर से सात बार उतार रहे नारियल को, सात बार उतार कर भगवान महादेव का, यानी अगर आपको त्रयंबकम यजामहे मंत्र आता है वो बोलते हैं, वो नहीं आता भगवान नरसिंह को ध्यान करते हुए सात बार वो नारियल को उतार के होलिका में अगर वो नारियल को डाल दिया जाए कि बस मेरे बच्चे का, मेरे भाई का या फलाने आदमी का जो भी कष्ट बीमारी निकल जाए करके डाल दिया जाता है, तो उस बीमारी शांत होता, बीमारी कम होता है। दूसरा, अभी देखो संपत्ति, घर में संपत्ति आना है, घर में बरकत आना है, होलिका दहन पे क्या कर सकते हैं, एक, एक आपके घर में जितने लोग हैं, आपके घर में जितने लोग हैं उतने मीठे रोटी बनाइए, उतने मीठे रोटी उन उन लोगों का हाथ लगा के होलिका जो जलती है उसके अंदर वो मीठे रोटी उतना डालिएगा, वो एक है। और दूसरा अपना अगर घर में तनाव है, परेशानी है और एक दूसरे को होता नहीं, चिड़चिड़ है, तो क्या करना है, वो जिन जिन व्यक्ति जितने लोग, वे लोग घर में हैं उन लोगों ने एक एक मुट्ठी आटा।
ये गेहूं का और एक एक जौ, एक मुट्ठी जौ, वो दोनों ले ले एक हाथ में, लेकर भगवान नारायण का या भगवान बजरंगबली का स्तुति करते हुए उनके घर से सारे बीमारी कष्ट जाना चाहिए करके वो एक मुट्ठी आटा और और जौ लेकर अगर आप होलिका में डालते हैं, घर में संकट, आर्थिक तनाव और एक दूसरे के प्रति जो अनबन रहता घर में वो दूर होता है। देखिए होलिका दहन में अगर हम ये रात के ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर बारह बजकर बीस मिनट तक का अगर हम उस समय पे होलिका का परिक्रमा करते हैं, जल चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं माता होलिका को, दूध से बने हुए पेड़े डालते हैं होलिका में, तो हमारे कष्ट कम होते, परेशानी कम होता। और करना क्या है, देखिए होलिका होलिका को हम लोग जैसे गुलाल पूजा हल्दी कुमकुम अर्पित करते हैं, जल चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं, पान सुपारी चढ़ाते हैं, करने के बाद पूजा करते, विधिवत पूजा करने के बाद जैसा होलिका का जो राख ठंडा होता है, अगले दिन सवेरे क्या करना है, उस राख को थोड़ा सा घर पे लेके आके पूरे घर में चारों कोनों पे छिड़कना चाहिए। और नहाने के बाद उस राख को अगर हम माथे पे अप्लाई करते हैं या जहां जहां पे अपने को परेशानी हो अप्लाई करते हैं तो उससे भी कष्ट कम होता। अच्छा देखिए, ये जो बहुत बीमार रहते हैं, बहुत जो बीमार रहते हैं, जिनको क्रॉनिक बीमारी रहता है, जिनको बीमारी जाता नहीं है, वो क्या कर सकते हैं, उन्होंने क्या करना चाहिए, अपने बदन पे, अपने बदन पे बेसन का उबटन लगा दे, बेसन से बना हुआ, बेसन के आटे से लगा हुआ उबटन बना लगा ले, हाथ पैर पे लगा ले, लगाकर एक दस मिनट छोड़ दे या फिर लगाकर हनुमान चालीसा का पाठ कर लो एक बार। फिर हनुमान चालीसा का पाठ जैसे संपन्न होता है उस उबटन को निकाल ले, एक जो सूखा गौरी होता है, सूखा गोबरी होता है, सूखे गौरी पे उसको लगा दे, रख दे। फिर होलिका जब जलता है, होलिका के अंदर डालने से भी अपने कष्ट, अपने बीमारियां कम होते हैं, ये शास्त्र में लिखा गया है। अच्छा देखिए, अभी ये तो होलिका दहन का हो गया। अभी देखो अपना अगला है रंग होली, जो हम रंग खेलते हैं, खुशियां मनाते हैं, अपने गिले शिकवे भूल कर जो हम अपने अड़ोस पड़ोस के या अपने जो भाई बहन है या रिलेटिव है, अपने गली के लोग, उनके साथ हम मेल मिलाप करते हैं, गिले शिकवे भूल कर गले लग गले लगाकर गल रंग लगाकर ये बेरंगी दुनिया में रंग भर के हम खुशी मनाते हैं। इस दिन पे क्या कर सकते हैं, देखो इस दिन का भी एक थोड़ा सा इसमें कंडीशन है। कैसा है कि होलिका दहन के बाद होली जो त्योहार आता है वो अपना 25 मार्च को सोमवार को आ रहा है। देखो 25 मार्च को जो सोमवार को जो होली रंग होली आ रहा है, ये फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष को हमेशा जैसा होली आता है ये टाइम भी आया है। लेकिन इसमें कैसा है, ये जो अपना होली का रंग होली खेलते हैं, इसमें विदेशों में विदेशों में ग्रहण आया है, चंद्र ग्रहण आया है। लेकिन चंद्र ग्रहण हमारे भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि चंद्र ग्रहण का समय वो विदेश में जो चंद्र ग्रहण होता है, हमारे भारत के समय के अनुसार दस बजकर तेईस मिनट से लेके तीन बजकर एक मिनट तक, दोपहर के तीन बजे एक मिनट तक का अपना होली होली के दिन पे ग्रहण है। लेकिन ये ग्रहण होने के चलते मैं सारे दर्शकों से यही थोड़ा नम्र निवेदन करता हूं कि ये ग्रहण का योग बन रहा है कन्या राशि में, उसी दिन होली है, तो इसके चलते अलग-अलग राशि वालों के लिए अलग-अलग फल मिलता है। हम अभी बात, बात करेंगे आगे, लेकिन अभी फिलहाल के लिए जो होली का जो अपना, अ, त्योहार है, इसके अंदर ग्रहण आया है, तो कृपा, कृपया सारे दर्शक थोड़ा ध्यान दें, होली को थोड़ा सा आराम से खेले, ज्यादा खेल कूद मस्ती बच्चों को सोच समझ के करने बोले। हालांकि होली के दिन होता है मस्ती में मस्ती का दिन होता है, लेकिन अगर आप मस्ती, वो मस्ती जो करते हैं, जो थोड़ा बदमाशी करते हैं, वो भी थोड़ा लिमिटेड करें, थोड़ा कंडीशन में करें, तो आप लोग के लिए श्रेयस्कर रहेगा। और ज्यादातर माता बहनों के ऊपर थोड़ा सा होली के दिन पे प्रताड़ित करना, उनको परेशान करने का कार्य न करे। और होली के दिन पे अगर आपको होली खेलना है, पहले भगवान के साथ थोड़ा सा होली के लिए भगवान नारायण, भगवान हनुमान जी, भोलेनाथ के साथ पहले उनको होली अर्पित करे, फिर अपने बड़े घर के बड़े बुजुर्गों को माथे पे टीका लगा के उनके चरणों पे थोड़ा होली अर्पित करके उनको मीठा खिला के उनका आशीर्वाद लेके बाद में अगर आप होली खेलना, होली खेलना शुरू करते हैं तो ये बड़ों के लिए भी अच्छा है, छोटों के लिए अच्छा है। और बहुत जो छोटे बच्चे हैं वो अगर बड़े, बड़ों बच्चों के संरक्षण में होली करते हैं तो अच्छा। और एक दूसरा कैसा है, होली के दिन पे ऑयल पेंट लगाना, सिल्वर पेंट लगाना, गंदे गंदे पेंट लगाना कृपया मत कीजिए, क्योंकि होली अपना एक बहुत बड़ा एक संस्कारी अपना त्योहार है, जिसे, अ, भगवान नारायण ने, भगवान कृष्ण ने शुरू किया था ब्रिज में फूलों की होली खेलते हुए, या पलाश के पत्तों से जो रंग बनता उसको होली करके हम खेलते थे। आजकल तो केमिकल आ गया, तो उसको भी हम कुछ नकार नहीं सकते, थोड़ा मात्रा में खेलकर उसको अच्छे से एक डिसेंट तरीके से खेलेंगे तो अच्छा रहेगा। देखिए इसमें कैसा है, ये जो ग्रहण हो रहा है, ये ग्रहण एक्चुअली कैसा है, यूएसए में, ब्राजील में, यूरोपियन कंट्रीज में दिखता है, अपने भारत में इसका विजिबिलिटी नहीं, भारत में अपना ग्रहण दिखता नहीं है। लेकिन उस दिन ग्रहण होने के नाते जो प्रेग्नेंट माता बहन हैं वो खास करके बहुत ध्यान देना चाहिए, चलने फिरने के टाइम पे, मूवमेंट के टाइम पे बहुत ध्यान देना चाहिए, ताकि उनको उससे कष्ट नहीं हो, फिसल के गिरना, मार लगना, चोट लगने का संभावना बनता है। और होली के दिन पे करें क्या हम, जिस रंग होली जो रहता है ना, रंग होली के दिन खास करके याद रखना, भगवान नरसिंह भगवान का आप पूजा पाठ करें या उनका मंत्रों का पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, भगवान भोलेनाथ का पाठ करें तो अति श्रेयस करे, बहुत अच्छा है। क्योंकि ये होली होने के पीछे भी जो, अ, माता, अ, पा-, पार्वती भगवान शंकर को पूजा करते रहते हैं, शादी के रूप में उनको, शादी के लिए उनको तपस्या करके अपना मनाना रहता है। तब कामदेव जब बाण मारते हैं भगवान शंकर को, तो भगवान शंकर कामदेव को अपने तीसरे नेत्र से जला देते हैं। वो भी एक सांकेतिक रूप है होली और होलिका दहन के पीछे। होली के दिन पे वो कामदेव जलते हैं। होली, होली जो होली का, होलिका दहन होता है, होलिका दहन के दिन पे कामदेव जलते हैं और रंग होली के दिन पे उनका पुनरुत्थान जन्म होता है प्रद्युम्न के रूप में, भगवान कृष्ण के पुत्र के रूप में। ये एक संक्षिप्त है, लेकिन दर्शकों हम जानते हैं।
कि ये बारह राशि वालों के लिए ये होली यानी रंग होली कैसा है। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि के लिए। मेष राशि के लिए ये जो होली है, ये होली मिला जुला परिणाम लेके आएगा, क्योंकि इसके अंदर ग्रहण योग भी है और केतु का योग भी है और कन्या राशि में ग्रहण होने के चलते, कन्या राशि में होली का एक प्रादुर्भाव होने के चलते मेष राशि के लिए मिला जुला रहेगा। जो उनके आर्थिक समस्या वो कम हो सकता है, लेकिन कोई नया बीमारा, नया बीमारी या छोटा मोटा शत्रु बाधा उनको होने का योग है। अगला है अपना वृषभ राशि। देखिए, वृषभ राशि वालों के लिए ये जो होली है ये अच्छा रहेगा। उनके संतान के प्रति थोड़ा चिंतित होना, संतान के वजह से चिंतित होने का योग बनता है। वृषभ राशि वालों के लिए थोड़े खर्चे होने का योग बनते हैं होली के त्योहार पे या होली के त्योहार के बाद। तो ये जो ग्रहण हो रहा है और होली जो कार्यक्रम आ रहा है, इसके चलते थोड़ा पंद्रह दिन, ये जो मैं बोल रहा हूँ पंद्रह दिन थोड़ा इफेक्ट ज्यादा रहेगा। और वृषभ राशि वालों खास करके उनके बच्चों के पेट संबंधी समस्या को थोड़ा ध्यान में रखते हुए उनको खान पान का थोड़ा आदेश देंगे तो अच्छा रहेगा। अगला है अपना मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए देखिए, ये होली के होली के वजह से उनको घर में खुशियां आएंगी। मिथुन राशि वाले जो हैं उनके माता को कष्ट हो सकता है थोड़ा होली के चलते। और मिथुन राशि वालों के भूमि भवन संबंधित जो काम है, कार्य क्षेत्र में जो उन्नति नहीं मिल रहा है, उसमें उनको उन्नति मिलते दिखाई दे रहा है। और नया गाड़ी, नया मकान खरीदने का योग बनता है मिथुन राशि वालों को। अगला है अपना कर्क राशि। देखिए, कर्क राशि वालों के लिए ये जो होली बहुत अच्छा परिणाम देगा, उनको नए आयाम देगा। जो लोग लीडर हैं या election में जो है उनके लिए उन्नति है, उनके लिए पदोन्नति, election जीतने का योग बनता है। और जो लोग नेता या फिर कोई सेक्टर के या कोई कंपनी के लीडर बॉस वगैरह है, उनका कार्यक्षेत्र बढ़ेगा, उनका हुक्म का इक्का चलेगा। और सबसे बड़ी बात, कर्क राशि वालों के लिए नया कामकाज और नया कुछ करने का योग बनता है। हाँ, इन टोटल कैसा कर्क राशि वालों का विल पावर बहुत जोरदार रहेगा। देखिए, अगला है अपना सिंह राशि। सिंह राशि वाले के लिए ये होली जो आ रहा है ये मिला जुला रहेगा। कृपया सिंह राशि वाले अपने पेट का ध्यान दे, अपने फाइनेंसेस पे ध्यान दे, किससे क्या बोलते हैं, क्या नहीं बोलना है, कितना बोलना है, ये सब समझ के बोलेंगे, परिवार के अंदर अच्छा रहेगा। नहीं तो उनके बोलने से सच ही बोलेंगे, कड़वा बोलेंगे, उससे उनके परिवार में अहित होना या परेशानी होने का योग बनता है। अगला है अपना कन्या राशि। देखिए, कन्या राशि वालों के लिए होली का जो पर्व है ये आर्थिक उन्नति देगा, लेकिन तबियत के लिए थोड़ा सा गलत परिणाम देगा। उनके पेट संबंधी समस्या, नस नाड़ी संबंधी समस्या, या उनको कोई पहले से ही क्रॉनिक जो बीमारी चल रहा है कन्या राशि वालों के लिए, ये क्रॉनिक बीमारी थोड़ा बढ़ सकता है, एग्रीवेट हो सकता है, थोड़ा उसका प्रमाण जो है, गलत प्रमाण बढ़ सकता है उनके लिए, तो खान पान पे ध्यान देना है और होली में खाने पीने पे बहुत ध्यान देना और राशि उनके राशि में ही ग्रहण होने के चलते उनको थोड़ा एक 10-15 दिन अलग कोई समस्या का टेंशन आने का योग बनता है, चिंता होने का योग बनता है। इसके चलते थोड़ा वो इस परमेश्वर का ध्यान करे, हनुमान चालीसा का पाठ करे और सारे चिंता प्रभु के चरणों पे छोड़कर अपना कर्तव्य पे ध्यान दे। 10-15 दिन बाद सब ठीक आएगा। अगला है अपना तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए ये जो होली का जो परिणाम है ये मिला जुला रहेगा, उनको आर्थिक उन्नति दिखाई देगा, विदेश यात्रा का योग बन रहा है, जो विदेश यात्रा विदेश में जो काम कर रहे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर रहे, उनके यथेच्छ लाभ होगा उनको। और जो लोग थोड़े शत्रु बाधा से पीड़ित है उनको थोड़ा परेशान होने का योग बनता है तुला राशि वालों को। अन्यथा ये जो अपना तुला राशि वालों के लिए अच्छा रहेगा, घर में शुभ कार्य का होने का योग बनता है, नया गाड़ी मकान खरीदने का योग बनता है, खरीद चुके हैं ऑलरेडी या खरीदेंगे आगे चल के, और फाइनेंशियली ये योग बहुत अच्छा रहेगा। अगला है अपना वृश्चिक राशि। देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए ये होली का जो ग्रहण का जो बन रहा है योग या होली का जो त्योहार है ये उनके लिए बहुत अच्छा है। उसके लिए उनको भगवान राम का स्तुति करना चाहिए, माता भगवती दुर्गा का पूजा करना चाहिए, इससे इनको बहुत लाभ होगा। उनको ये वृश्चिक राशि वालों को ये होली के बाद लाभ होने का पूरा पूरा योग दिख रहा है। अगला है अपना धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए ये होली का योग कामकाज में उन्नति देगा, भूमि मकान संबंधित योग देगा। धनु राशि के पिता लोग जो रहते हैं, धनु राशि के जो बच्चे, उनके पिता को थोड़ा कष्ट है, परेशानी है, माता पिता को थोड़ा चिंता होने का योग बनता है, ये बनता है धनु राशि के लिए। धनु राशि वाले वालों के लिए थोड़ा सा अपना एक नारियल वगैरह अगर दुर्गा मंदिर में अगर रखकर आते हैं होली के दिन पे, ये उनको अच्छा रहेगा। देखा अगला है अपना मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए होली का परिणाम अच्छा रहेगा, उन्नति दिखाई दे रहा है और कार्यक्षेत्र में बदलाव होने का योग बनता है। और इवन जो फॉरेन नहीं जा पाए अभी तक का मकर राशि वाले, उनको फॉरेन जाने का या nagpur से बाहर जाके काम करने का योग बनता मकर राशि वालों को होली के चलते। लेकिन मकर राशि वाले अगर उनके भाग्य में थोड़ा सा ये ग्रहण योग के चलते अड़चन होता है, इसके लिए क्या करें, हनुमान जी का पूजा करें और माता दुर्गा के मंदिर में पान सुपारी और लाल रंग का अगर चुनरी चढ़ा के आते हैं माता के मंदिर में, तो उनको यश यश कीर्ति अच्छा रहेगा। अगला है अपना कुंभ राशि। देखिए कुंभ राशि वालों के लिए होली का जो परिणाम है वो उतना खास नहीं दिखाई देता है, क्योंकि तबियत के लिए थोड़ा परेशानी, आर्थिक संबंधित परेशानी, काम काज के अंदर थोड़ा सा उनको विरोधास्पद होने के बाद भी अपने झंडे गाड़ेंगे, लेकिन पैसे को लेके और अपने घर में वातावरण को लेके थोड़े परेशान रहेंगे कुंभ राशि वाले। कृपया कुंभ राशि वाले इस बात पे ध्यान दे और उनको साढ़े साती भी चल रहा है, इसके चलते होली के अंदर ज्यादा ओवर रिस्क लेके मस्ती न करे, ओवर रिस्क लेके गाड़ी तेज न चलाए बच्चे ने, तो उनको परेशानी होना संभव है।
आखिर में है अपना मीन राशि। देखिए, मीन राशि वालों के लिए होली का परिणाम अच्छा रहेगा, बशर्ते थोड़ा सा पति पत्नी में वैमनस्य होना, थोड़ा सा परेशानी होने का योग बनता है, लेकिन ऑन दी होल पूरा अगर देखा जाए मीन राशि के लिए धनदायक योग है होली का, आ, होली रंग होली का धनदायक योग है। और इसमें इनको जो पुराने रिश्ते जो खराब हो चुके हैं उन रिश्तों को सुधारने का योग बनता है मीन राशि के लिए। अभी देखो दर्शक, हमने तो ये बारह राशि के लिए क्या करना ये देखा। अब हम थोड़ा सा शॉर्ट में संक्षिप्त में जानेंगे कि ये बारह राशि वाले कौन से रंग से होली खेलेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि देखिए अपना एक ज्योतिषी का प्रोग्राम है भविष्य दर्पण है, तो रंग के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। देखिए सबसे पहले है अपना मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए केसरिया रंग, गुलाबी रंग, लाल रंग से होली खेलना उनके लिए अच्छा है। अवॉइड कौन सा करे? हरा और गहरा नीला और काला रंग तो किसी को लगाना ही नहीं चाहिए होली में। ये तीन चीजों में मेष राशि वाले अवॉइड करें। वृषभ राशि वालों के लिए आ, हरा रंग अच्छा है, हल्का नीला रंग अच्छा है, गुलाबी रंग बहुत अच्छा है खेलने के लिए होली वृषभ राशि के लिए। इससे उनको लक्ष्मी प्राप्ति होगा, सम, उनका संपत्ति, उनके समृद्धि बढ़ेगा जीवन में। मिथुन राशि वालों के लिए हरा रंग अच्छा है, पीला रंग अच्छा है, गुलाबी रंग अच्छा है, हल्का नीला रंग अच्छा है। कर्क राशि वालों के लिए, कर्क राशि वालों के लिए गुलाबी बहुत अच्छा, लाल रंग अच्छा, केसरी अच्छा, पीला अच्छा, हरे रंग को थोड़ा अवॉइड करें। देखिए ये अभी अपना आगे देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए गुलाबी, नारंगी, आ, लाल रंग और गहरा आ, जो लाल है मेरून कलर वो भी खेल सकते हैं। और सिंह राशि वालों के लिए गहरा नीला और गहरा हरा को अवॉइड करना है सिंह राशि वाले। कन्या राशि वालों के लिए हरा रंग अच्छा है, हल्का हरा अच्छा है, गहरा हरा अच्छा है, गहरा नीला अच्छा है, हल्का नीला नीला रंग अच्छा है। भड़कीला लाल लाल रंग से नहीं खेले, बाकी नारंगी ये केसरिया रंग, नारंगी रंग भी चलता, ऑरेंज कलर भी चलता, लाल रंग भी चलता, गुलाबी रंग भी चलता है। कि भड़कीला जो लाल रहता वो थोड़ा अवॉइड करे कन्या राशि वाले। अगला है अपना तुला राशि वालों के लिए गहरा नीला चलता, हल्का नीला चलता, हल्का हरा रंग चलता और गुलाबी रंग चलता, अच्छा है। और वृश्चिक राशि वाले के गुलाबी अच्छा है, लाल अच्छा है, ऑरेंज कलर अच्छा है और पर्पल कलर अवॉइड करें, डार्क ब्लू अवॉइड करें, डार्क ग्रीन अवॉइड करें वृश्चिक राशि वाले। धनु राशि वाले के लिए क्या है, पीला सबसे अच्छा है, केसरिया अच्छा है, गुलाबी रंग अच्छा है, लाल रंग अच्छा है, थोड़ा सा उनको पर्पल, ब्राउन और dark deep maroon colour avoid करना है धनु राशि वाले। मकर राशि वाले क्या कौन से रंग से खेल सकते हैं? डार्क ब्लू, गहरा नीला, नीला, हल्का नीला, हरा रंग, गहरा हरा, डार्क ग्रीन, पर्पल और ऑरेंज कलर अच्छा है। थोड़ा सा मकर राशि वाले येलो कलर को अगर अवॉइड करते हैं तो उनके लिए अच्छा रहेगा। कुंभ राशि वालों के लिए ग्रीन, रेड, ब्लू, पर्पल और ऑरेंज कलर बहुत अच्छा है। येलो भी अच्छा है कुंभ राशि वालों के लिए खेलने के लिए। अवॉइड कौन सा कर सकते हैं? वो डार्क ब्राउन, डार्क कलर का जो रस्टी रेड रहता है, रेड ऑक्साइड रेड रहता है, उसको अवॉइड करना है। आगे है अपना आखिर में मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए अपना ये जो होली खेलते हैं इसके लिए पीला रंग अच्छा है, हल्का रंग, हल्का नीला अच्छा है, हल्का हरा रंग है, लाइट ग्रीन अच्छा है उनके लिए, और आ, थोड़ा बहुत वायलेट कलर जो होता है वो भी इनके लिए बहुत अच्छा है, और बेस्ट है इनके लिए पीला और गुलाबी रंग मीन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा। तो ये था दर्शकों संक्षिप्त में अपने होली के, होली का दहन के मुहूर्त के बारे में, होली के मुहूर्त के बारे में, और होली कैसे मनाना, क्या करना, कौन से रंग अच्छे हैं, हमारे भविष्य दर्पण कार्यक्रम में अपना एक कार्यक्रम था। तो दर्शकों जाने के पहले सारे अपने बीसीएन के दर्शकों को हमारे पूरे बीसीएन तो परिवार के तरफ से होली त्योहार के बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप रंग भरे होली में अपने मन को, अपने आत्मा को परमात्मा के भक्ति के रंग से रंग लो, खुशियां रखो, अपने आप आपसी मतभेद भूलो और अपने एक दूसरे के भाईचारों को निभाते हुए अच्छे से प्यार से होली के लिए जय श्री राम।